वेलकम तो आर यूट्यूब टैनल 2427 AP लिब्रेरी आज की इस वीडियो में हम CBSC बोर्ड के न्यू पैटरन के बारे में बात करेंगे जो के उन्होंने करेंट सेशन के लिए 10 और प्लस टू के लिए नाउस किया है इसमें क्या-क्या पॉइंट्स हैं एक्जाम कब होंगे कैसे होंगे किस फॉर्म में होंगे यह सब कुछ इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और फाइनल रजल्ट में क्या-क्या चीज एड होगी कौन-कौन से मार्क्स एड होंगे यह सब इस वीडियो में डिस्कस करेंगे तो यह जो तो आई यह स्टार्ट करते हैं यह जो आप नोटिस देख रहे हों यह सीवी एसी ने रिलीज किया है न्यू गाइडलाइन इसमें दी गई है special scheme of assessment for board examinations classes 10th and plus 2 for the session 2021 and 22 तो यह फस्ट पॉइंट देखते हैं फर्स्ट है कि 10th और plus 2 दोनों classes का first thing is कि 10th और plus 2 दोनों को two terms में ड्वाइड किया है और हर एक term में 50% syllabus होगा term 1 में 50% and term 2 में भी 50% और जो syllabus है वो जुलाई मांथ में ही release कर दिया जाएगा वो नेक्स्ट वीडियो में डिस्क्स कर लेंगे नेक्स्ट है जो इंटर्नल असेस्मेंट 910 की और plus 1 plus 2 की 910 की जो उसमें थ्री प्रियोडिक टेस्ट टर्म 1 2 के इलावा थ्री प्रियोडिक टेस्ट होंगे इसके बाद है जो तर्म 1 के एक्स्ट प्रियोडिक प्रोजेक्ट वर्क यह सब कुछ उसमें इंक्लीड होगा इंटर्नल असेस्मेंट में प्लस 2 में जोनित टेस्ट और एंड ओफ टॉपिक टेस्ट होंगे एक्स्ट्रेटरी अक्टिविटीज प्रेक्टिकल्स प्रोजेक्ट्स यह सब प्लस 1 2 के इंटर्नल असेस्मेंट में इंक्लीड होगा इसके बाद है जो टर्म 1 के एक्जाम नमंबर और दिसंबर मांत में होगे पॉर्ट डू एट वीक्स का टाइम होगा एकजाम को कशाक्त करने का तो नमंबर और दिसंबर मांत में और ऑन के एक्जाम्स है जो वो mcq based होगे कॉस्ट पर होगा जो mcq based होगा उसमें case based mcq हो सकते हैं direct mcq हो सकते हैं और assertion reason type mcq total duration है जो test की वो 90 minutes means one and half hour और इसमें term 1 का जो स्लेबस डिसाइड होगा CBSE की तरफ से वो इसमें आएगा वो इसमें इंक्लिवड होगा और कॉस्टन वेपर है जो वो CBSE की तरफ से आएंगे एक्जाम्स OMR sheet पे होंगे OMR sheet जिस पे only टिक करना होता है right option को टिक करना है वही sheet यूज होगी इन एक्जाम्स में और term 1 के marks है जो वो final result में भी add होंगे कि नाओ टू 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 है जो वो मार्च अपरेल के मंत में होगा मार्च अपरेल 2022 कि उसमें जो टू के लिए 50 परसेंट से लेबस डिसाइड किया जाएगा उसमें से टू आर्स का पेपर आएगा और टू में कौन-कौन से कॉस्टन होगे case-based situation-based open-ended short answer या तर्म टू का जो एक्जाम है वो सब्जेक्टिव होगा और अगर सब्जेक्टिव एक्जाम के लिए situation ठीक ना हुई तो 90-minute mcq-based exam होगा जैसे के टर्म वन में में मेंचिन किया हुए सेम टाइप का एक्जाम टर्म 2 में हो जाएगा और तर्म 1 और टर्म 2 दोनों के मिला के और प्लस इंटर्नल असेस्मेंट जिसमें के थ्री प्रियोडिक टेस्ट स्टूडेंट अनिज्चमेंट अक्टिविटीज पॉर्ट्फॉल्यो प्रेक्टिकल वर्क प्रोजेक्ट वर्क स्पीकिंग लिस्निंग अक्टिविटीज यह सब कुछ इंक्लिवड है तो इन सभी के बेस प वह तो तो उसके लिए इंट में कम कर दी जाएगी ट में उसके मार्ट मेंग कर दोंग मार्च अप्रेल में स्कूल बंद हुए और टर्म 2 के एक्जाम होगे और टर्म 1 के स्कूल में हुए तो टर्म 1 को वेटेज ज्यादा दी जाएगी तर्म 2 के comparison तो situation पर डिपेंड करता है और यह clear है कि जो होम बेस्ड एक्जाम होंगे उसकी वेटेज कम की जाएगी और स्कूल में जो एक्जाम होगे उसकी वेटेज ज्यादा होगी उसकी percentage final result में ज्यादा होगी एक और पॉसिबिलिटी है कि अगर दोनों टर्म सो होम बेस्ड हुई मेंज ना तो नमबर संबर में स्कूल ओपन हो सके और ना ही मार्च एप्रेल में तो क्या होगा final result है जो internal assessment के बेस पे decide होगा internal assessment के बेस पे बनेगा उसमें term 1 और term 2 की वेटेज कम कर दी जाएगी और जो internal assessment वरक है जिसमें practical वरक प्रोजेक्ट वरक यह सब कुछ include है उसके बेस पे final result त्यार होगा तो यह थी cbse के इस notification के बारे में explanation मिलते हैं नई वीडियो में नए matter के साथ तिल दन stay tuned to our channel thank you for more updates subscribe to our channel click the show links and enjoy watching the videos